हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप घर पर हैं, स्वस्थ हैं, मस्त हैं और आजकल थोड़ा व्यस्त भी हैं। तो अगर व्यस्त नहीं हैं तो ज़रूर व्यस्त हो जाइए, तैयार हो जाइए। आ चुके हैं आपके सीबीएसई बोर्ड्स, आपको डेट्स पता चल चुकी हैं। आज की वीडियो उसी पर बेस्ड है। तो बातें कुछ खास बोर्ड स्टूडेंट्स के साथ, आज की वीडियो का टॉपिक भी यही है। तो आज की वीडियो में हम क्या-क्या करने वाले हैं एक बार जान लेते हैं। तो पढ़ेंगे सबसे पहले कैसे पढ़ना है, हमें कैसे पढ़ना है और क्या-क्या पढ़ना है। इसके अलावा और भी बहुत सारे क्वेश्चन जो भी आपके दिमाग में हैं, कब और कहाँ पढ़ना है, और सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन क्यों पढ़ना है, जिसका बहुत ईजी सा आंसर है कि भाई बोर्ड्स आ चुके हैं और बोर्ड्स में हमें अपना बेस्ट देना है, इसीलिए पढ़ना है। आगे बात करेंगे तो हम अपनी स्ट्रेटजी को स्टार्ट करते हैं कि क्या रहेगी हमारी स्ट्रेटजी। अब जनवरी से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं और इंपॉर्टेंट बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात एनसीईआरटी। हाँ, एनसीईआरटी हमारी सबकी प्यारी है और इसे भूलना नहीं है। एनसीईआरटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब पेपर सेट होता है तो एनसीईआरटी से होता है और किसी चीज़ों से नहीं। तो एनसीईआरटी में आपको मिलते हैं बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी जिनके सॉल्यूशंस भी गिवन हैं। तो अगर एनसीईआरटी की बुक्स में कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, साथ ही साथ उनके सॉल्यूशंस भी दिए गए हैं, तो इसके पीछे एक बहुत बड़ा राज छुपा है कि ये एग्जाम्पल्स जो है ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इनको करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा आपको करने हैं latest sample papers. Latest sample papers आपको प्रोवाइड हो चुके होंगे अभी तक, तो इनको आप करिए। इसके अलावा प्रीवियस ईयर पेपर्स, तो इन्हें क्यों करना है? तो बेटा देखो, एनसीईआरटी तो इसलिए करना है, आप सीक्वेंस बेस आपका जो सिलेबस है वो प्रॉपरली आप एनसीईआरटी से कंप्लीट कीजिए, ठीक है। अगर कुछ टॉपिक्स होते हैं जिनको आप क्लियरली नहीं समझ पाते, अपने टीचर से कांटेक्ट कीजिए। इसके लिए आप अपनी ऑनलाइन कुछ चीज़ें देख सकते हैं ताकि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, लेकिन कॉन्सेप्ट्स और उनका सीक्वेंस आप देखें तो एनसीईआरटी से। उसके बाद बात आती है एग्जाम्पल्स की, तो वो आपको करने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर लेटेस्ट सैम्पल पेपर से आपको पता चल जाता है कि इस बार की लड़ाई लड़नी कैसे है, तो किस प्रकार का पेपर रहेगा, कैसा पैटर्न रहेगा, उसको जानने के लिए आपको सैम्पल पेपर्स को देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर बात आती है प्रीवियस ईयर पेपर्स। तो मैम ने अगर प्रीवियस ईयर पेपर के लिए बोल दिया है तो इसका मतलब पुराने क्वेश्चंस बार बार आते हैं क्या? तो बेटा मैं आपको बता दूं, इस बात को समझ लीजिए कि प्रीवियस ईयर पेपर्स करने से फ़ायदा ये है कि आपको पता चल जाता है किस चैप्टर से किस तरह का क्वेश्चन कैसे आता है, कितने मार्क्स में आ सकता है, कैसे कैसे क्वेश्चंस बनते हैं। उनको आइडिया लेने के लिए आप ज़रूर प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चन क्वेश्चंस को ज़रूर देखें, कहीं से भी प्रैक्टिस करें। ये एक इंपॉर्टेंट बात है जो कि स्लाइड में नहीं लिखी है कि जब भी आप कुछ भी प्रैक्टिस करते हैं उसके सोल्यूशंस आपके पास ज़रूर होने चाहिए। उसी प्रैक्टिस पेपर को, उसी सैम्पल पेपर को कीजिए जिसके आपके पास सोल्यूशंस अवेलेबल हैं या आपके टीचर्स उसको प्रोवाइड कर रहे हैं।
आगे बढ़ेंगे, नोट्स, स्टडी मटेरियल और सेल्फ स्टडी। तो बेटा नोट्स और स्टडी मटेरियल के आपके लिए आप इधर से उधर भागते रहते हैं, कौन से नोट्स अच्छे, कहाँ से लूँ, किस से लूँ, किसके नोट्स अच्छे हैं, तो इसके लिए भागने की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी एनसीईआरटी से अपने नोट्स बनाइए, अपने कलरफुल नोट्स बनाइए, आप उसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर्स को यूज़ कीजिए ताकि आपका वहाँ पर मोनोटोनस ना हो वो नोट्स, और देखते ही आपको याद आ जाए कि हाँ मैंने यहाँ पे ये मार्क दिया हुआ है ना, ये डिफरेंट डिफरेंट कलर्स जो मैंने यूज़ किए हुए हैं, इनसे मैंने जो मार्क किया है ना, इसका कुछ मतलब है, उसको आप ऊपर लिख दीजिए, I am P लिख दीजिए जो कि आपको लगता है इंपॉर्टेंट है। अगर आप उसको दोबारा पढ़ना चाहते हैं तो उसको डबल डॉट कीजिए या डबल टिक कर दीजिए, कुछ इस तरीके के अपने पॉइंट्स बनाइए। फिर आती है स्टडी मटेरियल। आपको सपोर्ट मटेरियल आपके स्कूल से मिला है तो आप उसको भी रिवीजन के लिए बहुत अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि सपोर्ट मटेरियल एक, मैं कह सकती हूँ, एक वंडरफुल आपके लिए स्टडी मटेरियल है, ठीक है, आपको स्कूल से मिल चुका है। Self study, self study is very important. क्यों मैंने यहाँ पे डाला है? आप लोग सोचते हैं कि आज मैंने अपनी क्लास ले ली थी, ऑनलाइन सेशन ले लिया था, मैम ने लिया था, और उसके बाद मैंने यूट्यूब पर कुछ वीडियोस देख लिए थे तो मेरी सेल्फ स्टडी हो गई। तो सेल्फ स्टडी वो बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको बता दूँ, सेल्फ स्टडी का मतलब होता है कि आपने खुद से क्या स्टडी किया, चाहे आपने वीडियोस देखी हो, चाहे ऑनलाइन सेशन किए हों, चाहे वर्कशीट वाला होमवर्क किया हो। तो सेल्फ स्टडी वो होती है जब आप अपने लिए पढ़ते हो। अपने लिए कब पढ़ते हो बेटा? जब आप अपनी किताबों को उठाकर बैठते हो, या दस मिनट या पंद्रह मिनट या बीस मिनट, हालांकि ये टाइम अब ज़्यादा आपको बढ़ा देना चाहिए, ठीक है बोर्ड स्टूडेंट्स। तो ये जो टाइम होता है जिसमें आप सिर्फ अपने लिए उस चीज़ को याद कर रहे हो, अपनी, अपने लिए उस चीज़ को समझ रहे हो, वो सेल्फ स्टडी का टाइम है, और वो ऑनलाइन क्लासेस और यूट्यूब वीडियोस से बिल्कुल अलग है। इस बात को आप समझ लीजिए। आगे बढ़ेंगे, कहाँ पर पढ़ना है? तो बेटा आपका टाइम टेबल आपके सामने हो, मैं नहीं कहूँगी कि मैं टाइम टेबल बनाना सिखाती हूँ आपको। टाइम टेबल आप अपने लिए अपना रियल टाइम टेबल बनाइए, क्योंकि मुझे नहीं पता आपके घर में आपको कितना काम करना है या आप कितने पढ़ाई के लिए आवर्स निकाल रहे हो, अपने भाइयों बहनों को भी पढ़ा रहे हो, तो वो चीज़ें आप पर डिपेंड करती है। अपना एक रियलिस्टिक टाइम टेबल बनाइए, चेयर और टेबल बना लीजिए, क्योंकि आपको अपने लिए एक जगह बना लेनी है जहाँ पर आप अच्छे से पढ़ पाते हैं, जहाँ पर आप ठीक से बैठ पाते हैं। जब तक ठीक से नहीं बैठे हैं तब तक आप पढ़ेंगे कैसे? और अगर ठीक से पोस्चर्स नहीं हैं आपके तो वही बात है, आपके हेल्थ पर सवाल आते हैं। फिर है पेन पेंसिल आपके आसपास ज़रूर हो, आजकल ज़रूर होनी चाहिए। एक कॉमन कॉपी, मैंने यहाँ रफ़ कॉपी नहीं लिखा, मैंने कॉमन कॉपी लिखा है, जिसमें आप जब भी कोई पॉइंट याद आएगा कि आपको, आपने सोचा कि मुझे ये वाला टॉपिक वहाँ से पढ़ना है, तो आप उसको नोट डाउन कर लीजिए। डेली वाइज आप उसमें लिख लीजिए, आप एक डायरी की तरह इसको इस्तेमाल कीजिए कि मेरे को यहाँ पर ये करना है। आप अपने नोट्स बना लीजिए कि मेरे को जो और चीज़ें हैं, सब्जेक्ट वाइज नोट्स की बात नहीं कर रही हूँ मैं, कुछ और, कुछ और पॉइंट्स होते हैं हमारे दिमाग में, उसको आप अपने टाइम टेबल के आसपास कोई नोटिस बोर्ड भी बना सकते हो, वहाँ पे आप इसको लिख सकते हो।
इसके अंदर कुछ कोट्स हो सकते हैं, जैसे कि मैं आपको बताऊँ, if you will never try you will never know, एक कोट हो गया। तो ऐसे ही कुछ मोटिवेशनल कोट साथ में लिख डालिए, इंग्लिश में, हिंदी में, जो भी आपको समझ आए, जो भी आपको अच्छा लगे उसको ज़रूर लिख डालिए, जो आपको एकदम से खड़े होकर आपको तुरंत पढ़ाई करने के लिए मजबूर कर दे एक ऐसा कोट, ठीक है। उसके बाद हेल्दी फूड और फिजिकल एक्टिविटीज़ और ब्रेक्स। अपनी सेल्फ स्टडी जब आप करते हो तो उसके बीच में ये चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है, ब्रेक होना बहुत ज़रूरी है, फिजिकल एक्टिविटीज़ होना बहुत ज़रूरी है। ये आपके लिए एक बोझ नहीं है कि आपको पढ़ना ही है, अब आपके बोर्ड्स आ गए हैं और अब आप बिल्कुल लेकर पूरे दिन बैठे रहें किताबों को, ये बोझ नहीं है। इसको स्मार्ट स्टडी से बिल्कुल अच्छे से पढ़िए, ठीक है। हेल्दी फूड लीजिए ताकि आपकी बॉडी में एनर्जी प्रॉपरली मेंटेन रहे, वाटर इनटेक अपना बढ़ा दीजिए। उसके बाद बात आती है शेयर विद एल्डर्स। ज़रूरी है कि हो सकता है कि आपके साथ जो है ना बहुत सारी बातें होती हैं, आपके दिमाग में होती हैं, कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, तो वो अपने बड़ों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, अपने टीचर्स के साथ अपनी ऑनलाइन क्लास में या उनसे पर्सनली आप कॉल कीजिए, डेफिनेटली वो ज़रूर जवाब देंगे, ज़रूर आपकी हेल्प करेंगे। उसके बाद अलग और भी कोई चीज़ें हैं, अगर कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कोई एनजाइटी है, please do comment in the comment box, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगी। आगे बढ़ेंगे, mark important questions, topics in your text books. अपनी टेक्स्ट बुक्स एनसीईआरटी पे मैं अभी फिर से बोल रही हूँ, टेक्स्ट बुक्स ज़रूर देखो अपनी, वहाँ पर टॉपिक्स जो हैं, क्वेश्चंस जो हैं, जो रिपीट होते हैं, इंपॉर्टेंट हैं, वहाँ पर मेंशन कर दीजिए। उसके बाद एक और बात आती है कि आप अपने बायो, केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैं साइंस की बात कर रही हूँ, हालांकि ये वीडियो सभी चैप-, सभी सब्जेक्ट्स के लिए ही है, सभी स्टूडेंट्स के लिए है। तो बायो, केमिस्ट्री, फिजिक्स, इनके चैप्टर्स जो हैं वो साथ साथ निपटा दें, इधर उधर ना भागें। एक बायो का नहीं मैं बोर हो गया मैं केमिस्ट्री करता हूँ, नहीं मैं बोर हो गया नहीं मैं फिजिक्स पकड़ लेता हूँ, ऐसा ना करके आप सारे एक साथ ही बायो के दो चैप्टर्स हैं, लाइफ प्रोसेस और, uh, how to, how organism reproduce, तो इन चैप्टर को इकट्ठे कर लीजिए, दोनों कनेक्टिंग भी हैं, जल्दी कर पाएंगे। मैंने यहाँ पर एक वाइट बोर्ड छोड़ा है, वो किस लिए छोड़ा है, वो एक इम्पॉर्टेंट बात समझाने के लिए मैंने यहाँ पर वाइट बोर्ड आपको दिखाया है। अब देखो क्या इंपॉर्टेंट बात है, मैं क्या लिखती हूँ, मैंने लिखा ए लिखना सीखा है मैंने, ठीक है, मैंने अच्छा नहीं बनाया, फिर से मैंने उसको दोबारा बनाया, फिर और बनाया, लास्ट में आते आते मैंने ए को बहुत सुंदर बनाना सीख लिया। लेकिन मैंने, मैं चाहती हूँ कि मैं ए को और भी बहुत तरीक़ों से लिखने की कोशिश करूँ, इस तरीके से या इस तरीके से या इस तरीके से, लेकिन जब मैंने नॉर्मल ए बनाया वो इतना बुरा बना दिया, है ना। तो अगर मैं एक ही चीज़ को दस बार कर रही हूँ, एक ही चीज़ को मैंने टेन, टेन टाइम्स किया और फिर उसी चीज़ को अगर मैंने दस तरीके से किया ठीक है? तो सबसे ज़्यादा एफिशिएंसी आपकी कौन से केस में शुरू होगी? ऑब्वियसली केस वन में शो होगी। अगर आप एक चीज़ को दस बार करते हो तो वो आप प्रॉपरली सीख जाते हो, आप परफेक्ट भी हो सकते हो। लेकिन अगर आप एक ही चीज़ को, मैंने ए को दस बारी दस तरीक़ों से लिखने की कोशिश की, मैं एक प्रॉपर तरीके से ए नहीं बना पाई लास्ट में, इतने तरीके मैंने सीख लिए तो मेरे कहने का मतलब ये है कि इधर उधर मत भागो, दुनिया तरह की किताबें मत इकट्ठी करो अपने पास, मैं इधर देखूँ उधर देखूँ, कोई ज़रूरत नहीं है। अपनी एन सी उठाइए, अच्छे से पढ़िए, सपोर्ट मटेरियल से रिवीजन कीजिए। आगे बढ़ते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात आज तक अभी तक हम दस महीनों से कर रहे हैं, stay home, stay safe, stay healthy, और अब बोर्ड्स भी आ गए तो इसको और कनेक्ट कर देते हैं कि self discipline, self motivated and self driven, क्योंकि आप आजकल अपने पीयर ग्रुप के साथ नहीं हैं, अपने दोस्तों के साथ नहीं हैं, आपको नहीं पता कि आपके दोस्त की तैयारी कितनी बढ़िया चल रही है, कितने अच्छे से चल रही है, नहीं पता। आप घर में हैं, वो अपने घर में हैं, तो अपने आप को मोटिवेटेड रखिए, पॉजिटिव रखिए और बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं नेक्स्ट वीडियो ज़रूर जल्दी ही लेकर आऊँगी जो कि और ज़्यादा मोटिवेशनल और और ज़्यादा आपके लिए सब्जेक्ट वाइज हेल्पफुल होगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शेयर कीजिए इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि सभी को इस, इन बातों को सीखने का मौका मिल सके। Thank you for watching this video.